नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel Money Solution. दोस्तों दोबारा से फिर आगे हमारे जो फेवरेट स्टॉक्स है उनका टेक्निकल फंडामेंटल और जो उनकी मीडिया रिलीज आई है उसके ऊपर इधर अपडेट देने के लिए। आप लोगों को पता है दोस्तों, जब भी हम आते हैं इधर जो स्टॉक्स का एनालिसिस करते हैं, आज मैं दोस्तों मार्केट का एनालिसिस कर रहा था और कुछ स्टॉक्स को पिक कर रहा था कि ताकि हम उसको अपने पोर्टफोलियो में इधर ऐड कर सकें। तो जैसे दोस्तों मैं जो एक कंपनी का स्टॉक्स के बारे में पता लगा, उसका एनालिसिस किया, तो उस कंपनी ने अपने निवेशकों को 600% का रिटर्न दिया एक साल के अंदर। आप लोग इधर यकीन नहीं करोगे दोस्तों, इस कंपनी ने एक साल के अंदर अपने निवेशकों को 600% का रिटर्न दिया है। जब मुझे इस कंपनी का एनालिसिस है वो करते हुए देखा, इसके टेक्निकल और फंडामेंटल जो एनालिसिस दोस्तों मैं कर रहा था, तो मुझे ये कंपनी बहुत ही ज्यादा अच्छी लगी और मुझे लगा कि वीडियो के द्वारा भैया आप लोगों को भी इसका अपडेट दूं। दोस्तों जो कंपनी का नाम है वो है GI engineering solution limited. जो ये कंपनी है मैंने जो इंजीनियरिंग और जो कंस्ट्रक्शन फील्ड के अंदर जो सेक्टर के अंदर काम करती है, और इस स्टॉक्स का हम टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे। साथ में जो मीडिया रिलीज आई है, कंपनी का स्टॉक्स कहां पर ट्रेड कर रहा है, इसका जो है एडवांस चार्ट किस तरह से बिहेव कर रहा है, वो हम इस वीडियो में जानेंगे और किस लेवल के ऊपर हमारा बाय सेल होना चाहिए वो भी देखेंगे। तो चलिए भैया मैं लेकर चलता हूं अपने लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और हर पॉइंट इधर बारीकी से क्लियर करते हैं। तो चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। दोस्तों किसी भी स्टॉक्स का एनालिसिस करने से पहले, उसको मैं इन्वेस्ट करने से पहले हमें कंपनी का बिजनेस प्रोफाइल का पता होना चाहिए। देखिए जो ये GI engineering solution limited है, इसका मैंने जो ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर रखा, सबसे पहले कंपनी के ना बिजनेस प्रोफाइल देख लेते हैं। अगर कंपनी की सर्विसेज की बात करें, देखिए जो रेजिडेंशियल डिजाइन है, जैसे कि प्लांट यूनिट डेवलपर्स है, सिंगल फैमिली जो सब डिविजन्स है, अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स है, यानी कंस्ट्रक्शन की बात करें उसमें कंपनी काम करती है। उसके बाद जो कमर्शियल और जो इंडस्ट्रियल डिजाइन है उसके अंदर भी कंपनी काम करती है, जैसे इंडस्ट्रियल जो सब डिविजन्स है, इंडस्ट्रियल साइट जो है, उसके बाद जो है इंडस्ट्रियल साइट्स प्लान है, कंपनी काम करती है। उसके बाद कंपनी वाटर जो वेस्ट वाटर है, जैसे कि सोइल जो साइट एवोल्यूशंस है, क्लस्टर सिस्टम्स है, यानी जो हमारा दोस्तों पानी और जो वेस्ट पानी रहता है उसके अंदर डील करती है। और जो मास्टर प्लानिंग्स है, जैसे कि कंस्ट्रक्शन सुपरविजन है, पार्क प्लेग्राउंड और जो गोल्फ कोर्स है, इनके अंदर काम करती है। और इसी की वजह से कंपनी का जो बिजनेस प्रोफाइल है ना, मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है। और इतना ही नहीं दोस्तों, इस स्टॉक्स में मुझे खास लगा, इस वजह से मैं इस, ये जो ये वीडियो है आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। दोस्तों इस कंपनी के बारे में जब मुझे रिसर्च किया तो मुझे है ना कुछ जो बेसिक जो फैक्ट्स है उसके बारे में पता लगा। सबसे पहले तो इस कंपनी ने साल भर के अंदर अपने निवेशकों को 600% से ज्यादा का जो रिटर्न दिया है। और ये दोस्तों जो 600% का रिटर्न है मुमकिन हुआ है इनके लगातार बढ़ते हुए रेवेन्यू और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के कारण। अगर हम देखते हैं 2021 से 22 तक जो GI engineering का जो नेट रेवेन्यू लगभग है ना भैया पिचानवे हजार परसेंट है वो बढ़ा। और उसके बाद 2022 और 23 तक जो GI engineering का जो नेट रेवेन्यू है वो 1,70,000% से बढ़ बढ़त है वो इधर दिखाई दी। और यही नहीं, कंपनी ने है ना हाल में दोस्तों एक जो जबरदस्त अनाउंसमेंट की है, अपने सभी शेयर होल्डर को यकीन दिलाया कि जो क्वार्टर में है ना कंपनी लगभग है ना जो मिलियंस का है ना वो रेवेन्यू इधर है ना बनाने वाली है। इसकी भी अपडेट है ना मैं आपको दोस्तों जो ऑफिशियल अनाउंसमेंट है वो इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो जब स्टॉक्स के अंदर जो एफ आई आई यानी अगर फॉरेन इन्वेस्टमेंट होता है तो स्टॉक के ऊपर एक पॉजिटिव इंपैक्ट होता है। और हम बीएसई की वेबसाइट मैंने ओपन कर लिया है, यहां पर आप लोग देखोगे कि जो GI engineering solution limited है इस कंपनी के अंदर अभी है ना एक बहुत ही ज्यादा जो है इन्वेस्टमेंट इधर देखने को मिलेगा। देखिए जो है ना एक जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट कंपनी है एफ आई आई, जो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल जो बायर है, Craft emerging market fund PCC elite capital fund, इस जो है मतलब इस कंपनी ने इस फंड में इस कंपनी के अंदर भैया चार लाख पचास हजार जो स्टॉक्स है उस क्वांटिटी को इधर भैया बत्तीस रुपए और अड़तालीस पैसे के ऊपर इधर है ना बाइंग बनाई है। तो साढ़े चार लाख जो स्टॉक्स है ना एक साथ है ना एफ आई आई का इन्वेस्टमेंट हुआ है। तो क्राफ्ट इमर्जिंग मार्केट फंड के साथ साथ जो एजी डायनामिक फंड लिमिटेड है उसने भी इधर अपनी जो होल्डिंग बनाई है, दो लाख पच्चीस हजार जो स्टॉक्स हैं उनकी बाइंग की है चौंतीस रुपए दस पैसे के प्राइस के ऊपर। तो आप लोग खुद देख सकते हैं कि दो एफ आई आई का इधर जो है इन्वेस्टमेंट हुआ है कि जो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर है इधर दो लाख पच्चीस हजार जो स्टॉक्स है चौंतीस रुपए दस रुपए के प्राइस के ऊपर इधर बाय किया गया है। साथ में GI engineering solution limited की तरफ से एक मीडिया रिलीज हुआ है, जो दो मीडिया अपडेट मैं इधर कवर करूंगा। सबसे पहले कंपनी को है ना भैया इधर है ना जो है एक ऑर्डर रिसीव्ड हुआ, जो कंफर्म ऑर्डर है सप्लाइंग स्ट्रक्चरल जो स्टील है सिंगल ऑर्डर जिसकी वैल्यूएशन 160 मिलियन से ज्यादा है, यानी कंपनी को 160 मिलियन से ज्यादा का एक बड़ा ऑर्डर मिला और जल्दी कंपनी इस ऑर्डर को कंप्लीट करने वाली है। साथ में कंपनी ने इधर यह बोला है कि जो प्रोजेक्ट सेल सेगमेंट है along side of distribution network, जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो इनका जो स्टील्स का है, इनका जो सेल टारगेट है वो अचीव कर जाएगी 2000 मिलियन का जो सेल टारगेट है वो अचीव कर जाएगी ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर 2023-24। तो आप लोग इधर देख सकते हैं कंपनी का भैया इधर जो है टारगेट भी आ गया, जो 2000 मिलियंस का जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो स्टील्स है जो सेल्स जो टारगेट्स है उसको अचीव करने वाली है। तो देखिए सबसे पहले तो 160 मिलियन से ज़्यादा का बड़ा ऑर्डर मिल गया। दूसरा भैया जो आने वाले जो फाइनेंशियल ईयर जो 2023 है 24 है उसके अंदर 2000 मिलियन से ज़्यादा का जो सेल्स टारगेट है वो इधर अचीव कर लेगी। अब आप लोग बोलोगे कि ये तो हो गया कंपनी का जो है स्टॉक्स है और जो इसका एडवांस एनालिसिस है वो क्या रहेगा, तो चलिए मैं भी ये भी है ना जो वीडियो के द्वारा आप लोगों को दोस्तों इधर बता देता हूं। सबसे पहले देखिए जो कंपनी का अगर हम बात करते हैं, ये जो स्टॉक्स है चौंतीस रुपये और दस पैसे के ऊपर ट्रेड कर रहा है, 4.99% यानी अप्रोक्सीमेटली जो स्टॉक्स है 5% की इधर बढ़त दी है। और साथ में अगर आप लोग इधर देखोगे ओपन हुआ था चौंतीस रुपये दस पैसे, इधर है ना जो उसकी वैल्यूएशन देख सकते हैं। और स्टॉक्स है ना भैया आज के समय में जो इन्वेस्टर हैं तुरंत इस स्टॉक्स को पिक कर रहे हैं, तो आपको अपनी खुद की टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस करने के बाद इस स्टॉक्स को आप अपने उसके ऊपर बाय कर सकते हो। अगर हम कम्युनिटी फोरम्स की बात करते हैं तो 75% लोग इधर बाइंग की सलाह दे रहे हैं, 25% लोग इसकी सेल की सलाह दे रहे हैं। तो आप अपने एनालिसिस के हिसाब से इस स्टॉक्स को इधर बाय कर सकते हो। अगर हम इसका एडवांस चार्ट देखते हैं तो देखिए दोस्तों एडवांस चार्ट है ना, आप लोग खुद देख सकते हो, इसका जो एडवांस चार्ट है ना एक्सप्लेन करने में मजा आ रहा। देखिए जो इस लेवल्स के ऊपर से अगर हम इस लेवल्स के ऊपर देखते हैं 25 जुलाई 2022 को जो स्टॉक्स है ना चार रुपए पंद्रह पैसे या चार रुपए बीस पैसे के आसपास ट्रेड करा था, लेकिन उसके बाद कंटिन्यू इसके अंदर एक अपवर्ड मूवमेंट आप लोगों को देखने को मिली। आप लोग देख लीजिए जो है green candle green candle green candle इतनी ज्यादा इधर बनी हुई है। और अगर इधर लो, आप लोग देखते हैं ना कि इस लेवल्स के ऊपर है ना जो स्टॉक्स है ना ऑलरेडी पहुंच चुका है चौंतीस रुपए के आसपास। तो अगर हम बात करें तो देखिए हम है ना एसआईपी मोड है ना स्टॉक्स के अंदर अपनी जो इन्वेस्टमेंट की स्ट्रैटेजी है इधर वो कर सकते हैं। सबसे पहले स्टॉक्स के अंदर बल्क डील हुई है, एडवांस चार्ट है आप लोगों ने इधर देख लिया। कंपनी का जो बिजनेस प्रोफाइल ना मुझे बहुत ही ज्यादा इधर अच्छा लगता है। तो दोबारा से दोस्तों मैं आप लोगों को इधर बताना चाहूंगा कि भैया जो GI ENGINEERING जो सोल्यूशन लिमिटेड है चौंतीस रुपए दस पैसे के ऊपर ट्रेड करा। पर्सनली मुझे ये स्टॉक्स है बहुत ही अच्छा लग रहा है। आने वाले समय में जैसे ही कल का दोस्तों ट्रेडिंग सेशन शुरू होता है तो भैया और स्टॉक हम इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड करेंगे। तो आप लोग अपने हिसाब से दोस्तों इस स्टॉक्स को अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं, आपको खुद के टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस करने से पहले। उसके बाद क्या है कि हम लोग सेबी एडवाइजर नहीं है, हम लोग सिर्फ स्टॉक्स की जो मीडिया रिलीज है और उनके ऊपर जो अपडेट्स है वो कवर करते हैं। तो मुझे ये स्टॉक्स पर्सनली पसंद आया तो इसलिए मैं वीडियो के द्वारा आप लोगों को बता रहा हूँ। फाइनली दोस्तों GI engineering solution limited stocks के बारे में आपकी क्या कमेंट है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। आपको ये वीडियो कैसी लगी वो भी मुझे जरूर बताइएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे इसी तरह वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।